नमस्कार बच्चों, कैसे हो? हम चैप्टर नंबर सेवन कंप्लीट कर चुके हैं। चैप्टर नंबर फर्स्ट से लेकर चैप्टर नंबर सेवन तक हमने सभी चैप्टर को कंप्लीट किया है। किसी भी चैप्टर में अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आज हम चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट करेंगे। ना एट और नाइन हमने यहाँ पे छोड़ दिया है, क्योंकि शायद संभावित है कि हरियाणा बोर्ड इन दोनों चैप्टर को हटाएगा। तो हम अगर नहीं भी हटाएगा तो हम बाद में कर लेंगे। तब तक हम चैप्टर नंबर टेन को करते हैं और नेक्स्ट आगे जितने भी चैप्टर हैं सभी को कंप्लीट करेंगे। <clears throat> तो आज चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर टेन का क्या नाम है? सर्कल। ठीक है, सर्कल क्या होता है इसकी डेफिनेशन हम पढ़ते हैं। क्या कह रहा है? The collection of all the points. Collection करना है यानी कि सभी पॉइंटों को, वो सभी पॉइंट इकट्ठे करने हैं हमें। इन the plane, एक प्लेन होगा हमारे पास, विच आर फिक्स डिस्टेंस, जिनकी दूरी क्या होगी, सभी की क्या होगी, सेम रहेगी। फ्रॉम ए फिक्स पॉइंट, एक फिक्स पॉइंट से इन the plane, plane के अंदर इज कॉल्ड सर्कल। उसको हम क्या कहेंगे, सर्कल कहेंगे। यानी कि हमें कलेक्शन करना है, कितने पॉइंटों का करना है, इनफाइनाइट पॉइंट का। ठीक है, यानी कि ऑल पॉइंट, वो सभी पॉइंट यानी कि इनफाइनाइट पॉइंट है और plane are fix distance from the fix point. तो यानी कि हमने कहा ये फिक्स पॉइंट ये है हमारा, तो फिक्स पॉइंट लेना है एक, हमने ये फिक्स पॉइंट लिया। फिक्स पॉइंट से एक पॉइंट की ये दूरी ली, फिर हमने ये दूरी दूसरी ली, और ये दूरी क्या है, सेम रहेगी, और ये इनफाइनाइट टाइम तक हम इसको आगे बढ़ाते रहेंगे। ठीक है, तो यहाँ से अगर देखें तो हमें एक सर्कल की शेप दिखाई देगी। ठीक है, अगर हम इसको ऐसे ऐसे आगे करते रहेंगे, क्योंकि कितने पॉइंट लेने हैं, वो सभी पॉइंट लेने हैं। ये फिक्स पॉइंट था हमारा, इस पॉइंट को हम इतना क्लोज कर देंगे सभी को, तो हमें ये लाइन में गैप नहीं दिखाई देगा, सिर्फ क्या दिखाई देगा, सर्कल दिखाई देगा। ठीक है, इन सभी लाइन को इतना डार्क कर देंगे, डार्क मीन्स हम एक लाइन के पास दूसरी लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से अगर देखा जाए तो धीरे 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 ये क्या बन जाएगी, एक सर्कल का रूप ले लेगा। ठीक है, यानी कि सबकी डिस्टेंस क्या होगी, बराबर होगी। यानी कि यहाँ से अगर देखा जाए तो धीरे धीरे ये क्या हो रहा है, एक सर्कल का रूप आ रहा है। ठीक है, तो फिक्स पॉइंट से सेम दूरी रहेगी सभी की, सभी लाइनें क्या है, सेम दूरी से हैं। तो ये क्या बन गया हमारा, सर्कल बन गया। तो ये होगी हमारी डेफिनेशन।
अगेन रिपीट करते हैं, the collection of all point, वो सभी पॉइंट का कलेक्शन करना है, एंड डिस्टेंस फिक्स, और डिस्टेंस देखो यानी कि ये जो पहली लाइन थी उतनी ही सभी की डिस्टेंस रहेगी, दूरी उतनी ही रहेगी, और फ्रॉम the fix point, ये फिक्स पॉइंट माना था, ठीक है। तो अब हम ये हो गया, क्या बन गया ये हमारे पास, सर्कल, ठीक है। तो सर्कल की डेफिनेशन क्लियर हुई हमारी। अब बात करते हैं सेंटर। सेंटर क्या होता है सर्कल का? A fix point of the circle is called centre, यानी कि जो हमने यहाँ पे फिक्स पॉइंट लिया था, यानी कि फिक्स पॉइंट लेके एक दूरी ली थी और फिर दूसरी भी उतनी ही दूरी ली थी, तो ये जो फिक्स पॉइंट होता है वो क्या होता है, सर सेंटर होता है, ठीक है। फिर है हमारे पास radius. The fix distance of the circle is called radius, यानी कि ये फिक्स दूरी थी, शुरुआत में हम बड़ी भी दूरी ले सकते थे, जैसे हमारे पास छोटी भी ले सकते हैं और बड़ी भी। बड़ी लेंगे तो बड़ा सर्कल बनेगा, छोटी लेंगे तो छोटा, क्योंकि ये धीरे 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 क्या बनेगा, छोटा सर्कल मिलेगा, और ये क्या मिलेगा, बड़ा सर्कल मिलेगा। तो जैसी डिस्टेंस होगी, यानी कि जो हम पहले क्या करते हैं, फिक्स करते हैं डिस्टेंस को, वही हमारी क्या होती है, रेडियस कहलाती है, ठीक है। फिर हम सर्कल की डिवाइड करते हैं, divide into three part. Circle को हम कितने पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, थ्री पार्ट में, ठीक है। वो कौन कौन से हैं, ये एक प्लेन लिया है मैंने, ठीक है, ये कोई भी बाउंड्री से घिरा हुआ एक सर्कल है, ये, ये अंदर सर्कल है और बाहर से हमने बाउंड्री में क्लोज कर रखा है। तो हम सर्कल के तीन पार्ट बताते हैं कौन कौन से हैं। सर्कल का इनसाइड, तो इनसाइड ये तो हो गया इनसाइड, यानी कि एक पार्ट तो ये हो गया, ठीक है, सर्कल के अंदर का, यानी कि यहाँ से ये सब, ये इनसाइड पार्ट हो गया। दूसरा क्या होगा, the circle, जो बाउंड्री है ना ये सर्कल की, जो ये बाउंड्री है सर्कल की जो हमने ड्रॉ कर रखी है, एक पार्ट ये हो गया, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, सर्कल, ये पार्ट हो गया। और तीसरा क्या है, एक्सटीरियर या आउटसाइड, ठीक है, आउटसाइड, आउटसाइड यानी कि ये बाहर का जो हिस्सा बचा है ये इसका हिस्सा है। तो सर्कल को अगर पूछा जाए कि ये circle divides how many parts, तो सर्कल कितने हिस्सों में डिवाइड हो सकता है, तो हम क्या जवाब देंगे उसको, थ्री पार्ट्स में। क्या क्या होते हैं वो, इनसाइड, सर्कल एंड आउटसाइड, या एक्सटीरियर, इंटीरियर और सर्कल। ये तीन पॉइंट क्या होंगे, सर्कल के तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे। अब बात करते हैं कोड पे कि कोड क्या होती है। यहाँ पहले एक बार डेफिनेशन को क्लियर करते हैं। If take two points, हम कोई भी दो पॉइंट लेते हैं पी और Q on a circle, then the line segment P Q called chord. जैसे हमने कोई भी एक सर्कल ड्रॉ किया, ठीक है, ये कह रहा है किसके ऊपर लेना है, ऑन ए सर्कल, क्योंकि सर्कल के अंदर इनसाइड, आउटसाइड और सर्कल तीन पार्ट होते हैं, तो उसने कहा है सर्कल के ऊपर, तो ये बाउंड्री है इसके ऊपर लेंगे। एक मान लिया पी और एक कोई भी क्यू, ठीक है, ये दो पॉइंट लेने हैं आपको।
फिर कह रहा है take take two point P और Q on a circle circle पे ले लिया। Then line segment P Q is called यानी कि जो इसको मिला दें, ये जो लाइन सेगमेंट है वो क्या है? कॉर्ड है, ठीक है? तो अगर इस बात से हमें ये तो क्लियर होगा कि ये एक कॉर्ड है तो हम इस पे एक और क्वेश्चन अराइज करते हैं how many chord in a circle एक सर्कल में कितने कॉर्ड हो सकते हैं? तो कितने होंगे? इनफाइनाइट क्यों होंगे? क्योंकि हमें पता है ऐसे ऐसे पी क्यू कितने भी पॉइंट ले सकते हैं हम ऐसे, ठीक है? कितने भी पॉइंटों से हम क्या कर सकते हैं, इनको मिला सकते हैं, ठीक है? अलग अलग नाम देके ऐसे भी मिला सकते हैं, कैसे भी मिला सकते हैं दो पॉइंट के। तो कितने कोड होंगे यहाँ पे? सर्कल के कितने कोड मिलेंगे हमें? इनफाइनाइट कोड मिलेंगे, ठीक है? यानी कि इसके बाउंड्री पे कितने पॉइंट हैं? इनफाइनाइट पॉइंट है। तो प्रत्येक दो पॉइंट को हम मिलाएँगे तो कितने कोड मिलेंगे हमें? इनफाइनाइट कोड मिलेंगे, ठीक है? उसके बाद हम चर्चा करते हैं डायमीटर पे। डायमीटर क्या होता है? लॉन्गेस्ट कॉर्ड अब बात आती है कि ये सर्कल दोबारा से हम ड्रॉ करते हैं। तो लॉन्गेस्ट ये एक कॉर्ड ली थी हमने पी, पी क्यू क्या ये लॉन्गेस्ट है? लेकिन है या नहीं है इसका हमें कैसा पता चलेगा कि longest chord of a circle is called diameter और सेंटर क्या ये था हमारा फिक्स इसको हम क्या बोलते थे? सेंटर तो जो कॉर्ड सेंटर से पास होकर जो निकलेगी ना वो सबसे लंबी होगी। इससे बड़ी और जो कॉर्ड लोगे आप दाएँ बाएँ अप एंड डाउन तो वो कॉर्ड सबसे लंबी नहीं होंगी। जो डायमीटर होगा ना हमारा, वो क्या होगा? सबसे लॉन्गेस्ट कॉर्ड होगा। एक तो ये डेफिनेशन होगी the longest chord of a circle diameter फिर दूसरा है टू टाइम्स ऑफ़ रेडियस यानी कि जो रेडियस होती है, उसको अगर टू टाइम्स कर देंगे तो क्या हो जाता है वो? डायमीटर के बराबर आ जाता है। क्योंकि देखो, यहाँ से अगर देखा जाए तो यहाँ से यहाँ क्या है, ये एक रेडियस ये रेडियस होगी। मैंने इसको आगे इधर बढ़ा दिया, एक रेडियस ये होगी तो एक रेडियस और एक रेडियस कितनी होगी? दो रेडियस यानी कि टू टाइम्स रेडियस बन के क्या बन गया ये? डायमीटर जो कॉर्ड सेंटर से पास होगा वो क्या बनेगा? डायमीटर अब एक और क्वेश्चन हम राइज करते हैं कि how many diameter in a circle तो वो भी कितने होंगे? इनफाइनाइट ठीक है? इनफाइनाइट डायमीटर होंगे। क्योंकि यहाँ से हमने दो ड्रॉ किए, क्योंकि इधर इस बाउंड्री पे कितने हैं? इनफाइनाइट है। तो हम ऐसे ऐसे इनफाइनाइट क्या कर सकते हैं? डायमीटर हम ड्रॉ कर सकते हैं जो सेंटर से पास होंगे। कॉर्ड है वो सेंटर से पास हो या ना हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन डायमीटर सेंटर से पास होगा। तो अब हमारे पास एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या डायमीटर को हम कॉर्ड बोल सकते हैं क्या? Yes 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 diameter is chord, ठीक है। ये बात होती है कि यस डायमीटर क्या होता है, chord, but chord may or may not be, may or may not be, may not be diameter. यानी कि क्या अर्थ हुआ कि हो भी सकता है कि कोई कोड क्या हो, डायमीटर हो। जैसे डायमीटर को ही हम क्या बोलते हैं, ये क्या है, कोड भी है और ये क्या है, डायमीटर भी है, ठीक है, दोनों हैं। तो डायमीटर है वो कोड हो सकता है, बट मैंने कहा कि ये क्या डायमीटर, ये डायमीटर है क्या, नहीं, ये क्या है, कोड जरूर है। तो इससे हमें क्या मिला, जो डायमीटर होंगे वो क्या होंगे, कोड तो जरूर होंगे, बट कोड होंगे वो डायमीटर हो या ना हो ये कोई जरूरी नहीं है, यानी कि कोड मे और मे not be diameter, ठीक है। अब बात आती है आर्क। आर्क क्या होती है, पहले हम क्या करते हैं, इसकी डेफिनेशन की चर्चा करते हैं। A piece of circle, circle का एक हिस्सा, यानी कि फिर से हम एक सर्कल ड्रॉ करते हैं, ठीक है, और किसके between, between two points is called arc. यानी कि हमने जैसे यहाँ से पी और क्यू दो पॉइंट लिए थे, तो यहाँ से ये जो हिस्सा है ये क्या है, एक आर्क है, और ये हिस्सा है वो भी क्या है, एक आर्क है, ठीक है। यानी कि ये लॉन्गेस्ट आर्क हो जाएगी, ये स्मॉलेस्ट आर्क हो जाएगी, बस इतना डिफरेंस रहेगा। तो लॉन्गेस्ट आर्क को हम क्या बोलेंगे, मेजर आर्क, और स्मॉलेस्ट जो आर्क होगी उसको हम क्या बोलेंगे, माइनर आर्क, क्योंकि मेजर का अर्थ होता है बड़ा और माइनर का होता है छोटा। तो यहाँ से आर्क का पता चला, यानी कि इस लाइन को अगर हम मिला दें तो ये तो क्या हो जाती है, कोड बन जाती है। बट ये जो हिस्सा होता है सर्कल की जो बाउंड्री होती है उसको हम क्या बोलते हैं, दो पॉइंटों के बीच में जो हिस्सा होता है सर्कल का उसको हम क्या बोलते हैं, आर्क बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद हम चर्चा करते हैं सरकमफेरेंस पे। सरकमफेरेंस क्या होती है, length of the complete circle, यानी कि ये रहा हमारे पास ये सर्कल, ठीक है, यानी कि हम यहाँ से चले, इधर चल रहे हैं, ठीक है, यहाँ से हमने मेजर करना शुरू किया इसको, ठीक है, मापना शुरू किया और हमने माप के यहाँ तक लेके आए तो हमें मिला ये 21 सेंटीमीटर, मान लिया 21 सेंटीमीटर। तो इसकी सरकमफेरेंस कितनी हो जाएगी, 21 सेंटीमीटर, ठीक है। यानी कि कंप्लीट जो बाउंड्री है सर्कल की वो क्या होती है हमारी सरकमफेरेंस, ठीक है। फिर हम चर्चा करते हैं सेगमेंट। सेगमेंट क्या होता है, segment the region between, region यानी कि एरिया, यानी कि कोई एक एरिया होगा between chord and either of its arc, यानी कि हमें क्या है, कोई भी एक कोड है, ये रही, ठीक है, ये पी और क्यू कोड भी है और पी और क्यू क्या है, आर्क है। देखो पी और क्यू मैंने ऐसे लिखा है तो इसका अर्थ है ये कोड है, अगर मैंने पी और क्यू ऐसे लिखा है तो इसका अर्थ है ये आर्क है, ठीक है, ये है कोड और ये है आर्क, ठीक है। आर्क के ऊपर ये घुमावदार लाइन लगानी है आपको, ठीक है। और इसके ऊपर हमें लगाने की जरूरत नहीं है, तो ये क्या है, कोड है। तो अब जो ये जो हिस्सा बचा है इनके बीच में, इसने क्या कहा है, रीजन बिटवीन, किसके बीच में, कोड और किसके बीच में, आर्क, यानी कि आर्क और कोड के बीच में जो हिस्सा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, सेगमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेगमेंट बोलते हैं। तो ये हिस्सा क्या हो गया, सेगमेंट। अब अगर देखें तो ये हिस्सा क्या है, छोटा है, और ये जो हिस्सा है वो क्या है, बड़ा है। ये भी तो हिस्सा है किसके बीच में, इस बड़ी आर्क के और इस सेगमेंट के बीच, इस लाइन सेगमेंट के बीच में। तो यानी कि दो हिस्से हो गए और दोनों क्या है, सेगमेंट। तो ये छोटा है तो इसको क्या बोलेंगे, माइनर सेगमेंट, और ये बड़ा है तो इसको क्या बोलेंगे, मेजर सेगमेंट, ठीक है। ये मेजर सेगमेंट और ये माइनर सेगमेंट, ठीक है। अब बात आती है अगर ये कोड क्या होता, डायमीटर ही होता, डायमीटर ही होता, और फिर हम इसको माइनर मेजर कैसे बोलते हैं, तो इस पे हम आगे चर्चा करते हैं। तो ये क्या हो गया, सेक्टर। अब बात आती है सेक्टर क्या होता है। तो ये सर्कल ड्रॉ किया हमने। इसकी डेफिनेशन को करने से पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, इसका डायग्राम बना के आगे बात करेंगे बाद में। The region between, फिर से रीजन है between the arc and its radii. Radii means radius, दो रेडियस यानी कि बहुवचन हो जाएगा, तो ये सेंटर हो गया, तो ये एक रेडियस होगी और ये भी एक दूसरी रेडियस है। इन दोनों रेडियस यानी कि एक रेडियस ये है, ये एक रेडियस ये रेडियस है, तो दोनों रेडी बन जाएँगे। रेडी मीन्स बहुवचन, रेडियस का बहुवचन है रेडी। तो यहाँ से हमें पता है ये और ये दोनों रेडी हैं, ठीक है, रेडियस होगी। और किसके बीच में, आर्क। आर्क कौन सी है, ये इस आर्क के और इस रेडी के बीच में, रेडियस के बीच में जो ये हिस्सा बचा है ये क्या है, सेक्टर है, ठीक है। अब बात आती है रेडियस तो ये भी है इसके लिए और ये भी हिस्सा है हमारा, ठीक है, ये हिस्सा भी है और ये रेडियस है और ये हिस्सा आर्क के बीच में है। सो इसलिए ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये भी क्या होगा, सेक्टर होगा, और ये भी क्या होगा, सेक्टर होगा। लेकिन ये बड़ा है तो ये क्या बनेगा, मेजर, और ये छोटा है तो ये क्या बनेगा, माइनर, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ हमारा मेजर सेक्टर और माइनर सेक्टर। अब हम चर्चा कर रहे थे कि क्या जो सेगमेंट है हमारा वो क्या हो, ये डायमीटर ही हो और ये भी हिस्सा हो और ये भी हिस्सा हो। तो अब इसको हम मेजर या माइनर क्या बोलेंगे, तो ये है both sector become same and each know the semi circle, ठीक है, या सेमी सर्कुलर रीजन। अब बात आई ये दोनों अगर इसको फोल्ड की, फोल्ड कर रखा है, इसको हम क्या करें, ऊपर की तरफ उठाएँ और धीरे धीरे ये हिस्सा बन जाए, ठीक है। ऐसे ये लाइन उठेगी, हम इसको उठाएँ और ये होते होते और ये बन जाए। तो अब हमें पता है ये ये और ये हिस्सा क्या बन जाएगा? सेमी सर्कल बन जाएँगे। क्या बन जाएँगे? इस सर्कल को और इस आधे हिस्से को, यानी कि ये ये ऐसे एक हिस्सा ऐसे बनेगा और एक हिस्सा ऐसे बनेगा। इन दोनों हिस्सों को हम क्या बोलेंगे? सेमी सर्कल बोलेंगे। तो ये हमारी क्या होगी? दसवीं चैप्टर की कुछ डेफिनेशन है, उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं। इनको आपको अच्छे से कॉपी में नोट करना है और इसको समझना है। अगर किसी बच्चे को भी किसी भी डेफिनेशन में अगर डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।